आज की motorcycle इंजीनियरिंग का सच्चा चमत्कार है। इस ANIMATION में motorcycle के अंदर के पार्ट को दिखाया गया है। सबसे पहले हम जानेंगे कि motorcycle ka engine स्टार्ट कैसे होता है। सभी motorcycle में किक स्टार्ट, सेल्फ स्टार्टर या दोनों होते हैं। किक स्टार्टर मैकेनिज्म सरल है, फिर भी रोचक है। किक स्टार्टर लीवर को हल्के से दबाने से पिनियन गियर मेन शाफ्ट के एक प्री मिलिंग से मैच होता है। जब हम स्टार्टर लीवर को पूरा घुमाते हैं तो पिनियन गियर क्लच हब का पावर ट्रांसफ़र करता है। क्लच हब क्रैंक शाफ्ट को घुमाता है और क्रैंक शाफ्ट इंजन का पावर ट्रांसफ़र करता है, जिससे इंजन स्टार्ट होता है। सेल्फ स्टार्टर सिस्टम में इलेक्ट्रिक स्टार्टर मोटर इंजन को स्टार्ट कराने के लिए पावर देती है। इंजन चालू होने के बाद स्टार्टर मोटर को इंजन से अलग करना पड़ता है। इसके लिए हम वन वे क्लच का उपयोग करते हैं। इसमें एक आउटर रेस और एक इनर रेस होती है और इन दोनों रेस के बीच में रोलर होते हैं। जब स्टार्टर मोटर आउटर रेस को घुमाता है तो रोलर इन दोनों रेसेस के बीच में फंस जाते हैं और दोनों रेसेस एक साथ घूमने लगते हैं, जिससे इंजन का पावर ट्रांसफ़र होता है। इंजन चालू होने के बाद इनर रेस स्टार्टर मोटर से ज़्यादा तेज़ी से घूमने लगते हैं, जिससे रोलर स्वतंत्र हो जाते हैं और आउटर रेस पावर ट्रांसफ़र होने से रोकते हैं। इंजन स्टार्ट होने के लिए इंजन के अंदर इग्निशन होना ज़रूरी होता है। motorcycle engine में इग्निशन के लिए एक स्पार्क प्लग का उपयोग किया जाता है। स्पार्क प्लग को ठीक से स्पार्किंग कराने के लिए बीस हज़ार वोल्ट की आवश्यकता होती है। यहाँ दिखाए गए मॉडल में स्टार्टर का उपयोग करके वोल्टेज प्राप्त किया जाता है। motorcycle के स्टार्टर में कॉपर कॉइल्स होते हैं। इंजन के फ्लाई व्हील में परमानेंट मैग्नेट होते हैं जो फ्लाई व्हील के साथ घूमता है और कॉइल में करंट पैदा करता है। स्टार्टर का प्रयोग आउटपुट अलग अलग सिस्टम को पावर देता है, जो इस डायग्राम में दिखाया गया है। इग्निशन के लिए एग्जिटर कॉइल का उपयोग किया जाता है। इसके अन्य कॉइल की तुलना में ज़्यादा बाइंडिंग होती है, जिसके कारण ये ज़्यादा वोल्टेज उत्पन्न करता है। एग्जिटर कॉइल से उत्पादित वोल्टेज सीडीआई यूनिट को सप्लाई की जाती है। सीडीआई यूनिट को कनेक्शन यहाँ दिखाया गया है। सीडीआई यूनिट के अंदर एक कैपेसिटर होता है जो चार्ज को स्टोर करता है। फ्लाई व्हील के पास में पिकअप कॉइल होती है। पिकअप कॉइल के पास एक मैग्नेट होता है जिसके ऊपर कॉइल होती है। फ्लाई व्हील के बाहरी सतह पर प्रोजेक्शन होती है। जब फ्लाई व्हील घूमती है, जब पिकअप प्रोजेक्शन के साथ पहुँचता है तो कॉइल में एक वोल्टेज उत्पन्न होती है। यह वोल्टेज सीडीआई यूनिट में एक स्विच को चालू करता है, जिससे सभी चार्ज कैपेसिटर से डिस्चार्ज हो जाता है। यह वोल्टेज को बढ़ाने के लिए इग्निशन कॉइल का प्रयोग किया जाता है। इग्निशन कॉइल एक सेटअप ट्रांसफार्मर होती है, जो कि इनपुट वोल्टेज में 200 गुना तक बढ़ा देती है, जो स्पार्क प्लग को फायर करने के लिए पर्याप्त है। मोटरसाइकिल के कई अन्य पार्ट होते हैं जो मोटरसाइकिल को नियंत्रण संचालन में मदद करते हैं। इंटेक और एग्जॉस्ट वाल्व को टाइमिंग चेन का उपयोग करके नियंत्रण किया जाता है। आमतौर पर सिंगल सिलेंडर में काउंटर बैलेंस होता है, जो इंजन में कम कंपन करने में मदद करता है। क्लच क्रैंकशाफ्ट को क्रैंकशाफ्ट से ट्रांस ट्रांजिशन सिस्टम का पावर ट्रांसफ़र करता है। ट्रांसमिशन सिस्टम मोटरसाइकिल की पावर और स्पीड को बदलने में मदद करता है।